50 रुपए 60 रुपए के फायदे के चक्कर में यहाँ पे जहर बनाया जा रहा था अखिर यहाँ पे कहीं न कहीं अगर देखा जाये तो योगी सरकार का जो दावा है कि हमारे हाँ लावनाडर बहुत बढ़िया है लेकिन उसके आड में या किसके मिली भगत से यह काम यहाँ पे हो रहा था यह जहर यहाँ पे बनाया जा रहा था जिस जहर के पीने की वज़ा से अब तक 13 लोगों की मौत हो चुकी है और अभी भी कुछ लोग अस्पताल में भरती हैं मौत की संख्या बढ़ सकती है रुपाईपूर यह गाउं है यहाँ पे दो दिन पहले शराब प बारियों द्वारा यह तेरा लोगों की हत्या की गए और अभी भी लोग अस्पताल में भरती हैं मरने वालों की संख्या बढ़ सकती है इसको देख लिजए यह घर है यह घर नहीं है यह सराब कार्यों बारियों की बिल्डिंग है यह सराबी बिल्डिंग है हम आपको सब्सक्राइब तकर दोखों कि कि और यहां वर गया रहा चीज पैसे पडर्ब करप रितव क्ना अमिंत सब्सक्राइब के नदसा के लिगल में परफिन मारे मीडिया से तुदान ओर आप में यहां से देख लिए नदसा दोझेत Uhm यहाँ पर JCB के दोरा खुदाई की गई JCB के दोरा खुदाई करके यहाँ से सामान निकाला गया और यहाँ पर जो जहर बनता था वो सराव नहीं था वो जहर था जहर DFORE टे दे कर तेरा लोगों की हत्या की गई है सराव करुबारियों के दोरा और एक चीज हम और बता दें यहाँ पे जो बाहु बली के नाम से जाने जाते हैं रमा कांत्यादो, सापानेता जो है वो उनी का कोई रिष्टेदार है भांजा बताए जारा साइद वो भी पुलिस के गिरफ्ट में है पुलिस ने गिरफ्ट कर लिया है तकरीबन 10 लोगों को और यह जिसका घर है नदीम का घर है यह नदीम को आज दढ़के सुबह तकरीबन सावा 5 बजे पुलिस ने मुर्भेड में उसको भी पकड़ा, पैर में उसको गोली लगी है और उसको आजमगर सदर में वो भरती है आईए हम आपको तस्वीरे पुरा दिखा देते हैं यह सरावी बिल्डिंग की यह जहर जो यहाँ पर बन रहा था जिससे तेरा लोग मौत की आगोस में आ गए तेरा लोग मर गए और उनके परिवार का चीख और दर्द जो इस समय है वो कोई सुनकर वो चीज बरदास नहीं कर पाएगा कोई भी हर लोग को जब उनकी आवाजे आप सुनेंगे उनका दर्द देखेंगे कौन है आखिर इसका जिम्मेदार कौन लेगा इस जिम्मेदारी इस चीज का जो यहाँ पर जहर बन रहा था यह देख लिजे यह घर के आसपास जब पुलिस को सूचना मिली इस चीज का तो यहाँ पर प्रसासन के द्वरा जेसी भी लाकर यहाँ पर देख लिजे खुदाई की गई और खोदने के बाद यहाँ पे दो टाली मैटेरियल मिला जिससे यह जहर बना रहे थे सराब बना रहे थे आप सोच सकते हैं कि जो जान गई है उसकी कीमत कोई नहीं आदा कर सकता पचास रुपे से साथ रुपे या सो रुपे के जो भी सराब की कीमत रही हो उसी पचास रुपे के फायदे में जहर बनाया जा रहा था लेकिन जिस परिवार का चिरा गुजड़ा है वो अखिर बताईए कौन भर सकता उसको क्या कीमत है उसकी किसी के जान की कीमत किसी को अंदाजा नहीं है किसी बेक्त की जान की कीमत कितनी हो सकती है लेकिन पचास रुपे साथ रुपे के फायदे के चक्कर में यहाँ पे जहर बनाया जा रहा था अखिर यहाँ पे कहीं न कहीं अगर देखा जाए तो योगी सरकार का जो दावा है कि हमारे हां लावनाडर बहुत बढ़िया है लेकिन उसके आड में या किसके मिली भगत से यह काम यहाँ पे हो रहा था यह जहर यहाँ पे बनाया जा रहा था जिस जहर के पीने की वज़ा से अब तक 13 लोगों की मौत हो चुकी है और अभी भी कुछ लोग अस्पताल में भरती है मौत की संख्या बढ़ सकती है 50 रुपे, 60 रुपे के फायदे के चक्कर में यहाँ पे जहर बनाया जा रहा था अखिर यहाँ पे कही न कही अगर देखा जाए तो योगी सरकार का जो दावा है कि हमारे हाँ लौए नाडर बहुत बढ़िया है लेकिन उसके आड में या किसके मिली भगत से यह काम यहाँ पे हो रहा था यह जहर यहाँ पे बनाया जा रहा था जिस जहर के पीने की वज़ा से अब तक 13 लोगों की मौत हो चुकी है और अभी भी कुछ लोग अस्पताल में भरती है मौत की संख्या बढ़ सकती है चलिए यहाँ पे गाउं के लोग कुछ है इनसे हम पूछेंगे कि आखिर इनको इस चीज के बारे में कुछ पता था या नहीं पता था जो जहर यहाँ पे बन रहा था हम यहाँ पे गाउं वाले लोगों से जब बात कर रहे है सोचने के उनसे हम बात करें कुछ जानने का प्रयास कर रहे है कि कुछ यह लोग बताएं कि आखिर क्या मामला था कब से यहाँ पे बन रहा था कितनी यहाँ पे सराबे पकड़ी गई कितना material जो भी था सर आपका कोई भी बताने को तयार नहीं यापे पड़ोसी देख लिजें ये नदीम के घर के सामने ये ये घर और ये घर वाले सीधा मना कर रहें हैं कि हमको नहीं कुछ पता है यहाँ तलग ये भी चीज ये बताने को नहीं तयार है कि यहाँ पर प्रसासन कब आई प्रसासन हरकत में कब आया जब लोगों की मौत हो गई और प्रसासन अगर पहले से हरकत में आता प्रसासन को ये चीज पहले से पता होता तो आखिर ये तेरा जो मौते हुई है ये मौते नहीं होती आखिर ये जब घटना हो गई तो फिर जाके पुलिस हरकत में आया प्रसासन हरकत में आया कौन है आखिर इसका जिम्मेदार हम सवाल करते हैं सिस्टम से और जो सत्ता में है सवाल हम उसी से करेंगे यह नदीम का जो घर है यहाँ पे जहर का कारोबार जो हो रहा था इस पास आस पास के लोग गाओं घर के लोग क्या इन मी सीज को लेकर देख रहे हैं हम गाओं वाले से सौच रहे हैं कि बात करें लेकिन गाओं का कोई भी सदस्ते हमसे बात करने को तैयार नहीं नहींगे जब हम उनको कैमेरे में लाने की सोच रहें तो वो किस तरह से भाग रहें अब यहां पर खड़े यह तमासा देख रहे थे और यहीं तमासा यह लोग ऐसे देखते रहेंगे अगर इनके परिवार के साथ हुआ होता फिर भी इनको यह खावर नहीं रहती कि हमारे गाउं में अब जहर बन रहा है देख लिए गाउं के लोग किस तरह से भाग रहें सब को हर चीज सब को पता है इनके गाउं के पास हम इलाबाद पढ़ते हैं बहुत यहां पर दो दिन पहले कि घटना है जब आए यहां पर तो क्या था यहां पर महुल प्रसासर कभी हां पर आई हैं इतने लोग मरें सारा आप लोग वही आया थे तो सब लोग कह रहें मीडियों वाले आए तो मैं अभी अभी को आया हूँ इसी गाउं के हो यह कुछ चलिए ठीक है तब तक तो नहीं पता चला लेकिन अब आके पता चला गी नहीं कि यहां पर जहर बन रहा था यह नहीं हमको किसी को खबर नहीं था इस सीज के बारे नहीं हमको नहीं मालूम है हमको नहीं मालूम है चले और भी लोगों से हम सोचेंगे प्रयास करेंगे यहां पर जानने का कि आखिर जो यह जहर बन रहा था यहां पर यह जहर का कारोबार हो रहा था क्या इन गाउं वालों को इसके बारे में पता नहीं था लेकिन देख लीजे दर्वाजे बंद हो गए जब हम लोगों से जानने का प्रयास करें तो लोग दूर से तमासा देखते हैं और इसी तरह से तमासा देखते रहेंगे जब अपने परिवार के साथ इनके परिवार का कोई है जहर कर पीकर उसके साथ कुछ ऐसा होता तो फिर यह इसा तरह से पिर, तमासा ही करते रहते देख लेई किंस तरह से लोग भाग रहे हैं और जब